सो हेलो एवरीवन, अब है Chapter 3 liberty, यानी कि अब हम बुक के कंसेप्ट्स के अंदर आ चुके हैं। जो डिले था उसके लिए सॉरी अज्ञान, क्या कर सकते। चलिए अब बिना किसी चीज़ के वेस्ट मतलब बिना टाइम वेस्ट किए let's start now. Okay, chapter 3 है liberty. अब इसको शुरू करते हैं। जो फर्स्ट और सेकंड यूनिट था वो बहुत बोरिंग था। मैंने आपको उस टाइम भी बोला था कि इसके अंदर कंसेप्ट ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा डिटेलिंग की है, ये वो कॉस्मोलॉजी, इधर की बात उधर की बात। अब है सीधे कंसेप्ट। लेकिन फर्स्ट और सेकंड चैप्टर को स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि फिर आपको समझ में नहीं आएगा कि आप political science पढ़ क्यों रहे हो और क्या उसका वजूद है। ठीक है, कोई भी चीज़ होती है तो हमें पता होना चाहिए ना कि उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों वो एज अ सब्जेक्ट रिस्पेक्टेड है। इसमें उसमें वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर किए हुए हैं कि political science आज भी रेलेवेंट क्यों है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप अगर कोई भी चीज़ आज पढ़ रहे हो, किसी भी चीज़ में अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, आपको पता होना चाहिए कि उसमें आप टाइम क्यों इन्वेस्ट कर रहे हो, वाई आर यू स्टडिंग। माना हज़ार रीज़न होंगे क्योंकि आपका कॉलेज में सब्जेक्ट है या आप इसको किसी दूसरे एग्ज़ाम के लिए पढ़ रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, यूपीएससी है या कोई भी दूसरा एग्ज़ाम है, आप उसके लिए पढ़ रहे हैं, माना, लेकिन सिर्फ उस रीज़न की वजह से पढ़ रहे हो अगर किसी चीज़ को, तो आपको उसमें इंटरेस्ट ही नहीं आएगा। आपको पता होना चाहिए कि आप वो सब्जेक्ट क्यों पढ़ रहे हो। जब आपसे कोई पूछे कि तुम political science पढ़ते हो, क्या मतलब है इसका, तो आपके पास उसका एक सॉलिड आंसर होगा अगर आप फर्स्ट और सेकंड यूनिट जो है, सॉरी फर्स्ट और सेकंड चैप्टर जो है वो अच्छे से पढ़ लोगे तो। तो एक बार गो थ्रू करना वीडियोस से ज़रूर, एंड आपको अच्छा आइडिया मिलेगा, आपको एक रीज़न मिलेगा पढ़ने के लिए। इंसान को ज़िंदगी में कोई भी काम करने के लिए रीज़न होना बहुत ज़रूरी है। Just ask why and you go there, आपको जवाब मिल जाएगा। चलिए अब Chapter 3 स्टार्ट करते हैं, liberty। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट ये होने वाला है एंड बहुत मज़ा आएगा। मैं इसके लिए स्टार्टिंग से मतलब बहुत एक्साइटेड थी इस चैप्टर को पढ़ाने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला आ गया इसका आउटलाइन, इंट्रोडक्शन, मीनिंग। इंट्रोडक्शन में आपको बताएंगे कि ये चैप्टर क्या है, क्या मतलब चैप्टर क्या है liberty। मीनिंग के अंदर इसकी पूरी मीनिंग्स आएंगी, मतलब जहाँ क्वेश्चन आएगा ना what is liberty, तो उसका आंसर यहाँ बताया जाएगा। Evolution of the concept very important कि इवॉल्व क्या हुआ है, पहले क्या था जब liberty इंट्रोड्यूस हुआ था, फिर इसके अंदर क्या क्या चेंजेस आए, क्या क्या लोगों ने इसके ऊपर सवाल उठाए, कैसे रिफॉर्म हुआ, चेंज, रिफॉर्म मतलब किसी चीज़ में चेंज आना और इवॉल्व होना, ठीक है, इवोल्यूशन जो उसमें आया है, चेंज आया है कंसेप्ट में, आज वो कंसेप्ट कहाँ खड़ा है। अब इसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगी इस चैप्टर के सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपको कुछ आए ना आए, लेकिन what is liberty और difference between negative and positive liberty आपको आना ही आना चाहिए। अगर ये नहीं आता पूरा चैप्टर समझे तो भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि मतलब क्या है। Negative liberty and positive liberty सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इस चैप्टर का। उसके बाद आएगा liberty एंड अदर कंसेप्ट। इसके अंदर वो डिफ्रेंशिएट करेंगे कि liberty और इक्वालिटी के बीच में, ठीक है, कि लोगों का हक और किस तरीके से इक्वालिटी के साथ उस हक को बांटना, वो सबसे इम्पोर्टेंट है। इसके ऊपर इतने सारे क्वेश्चंस हैं, मैं क्या बताऊँ आपको। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, बहुत मज़ा आएगा। उसके बाद आता है the concept of liberty in India. पूरी वर्ल्ड के अंदर liberty हर देश के अंदर अलग तरीके से। अफगानिस्तान का एग्जाम्पल ले लो जो अभी चल रहा है, वहाँ के आपको क्या लगता है वहाँ liberty है लोगों को? नहीं है। वहाँ पे लोगों की हालत बहुत ख़राब है, बहुत ज़्यादा।
ठीक है, तो वहाँ लिबर्टी की पूरी ही मतलब ही अलग है। लिबर्टी की डेफिनेशन तो वही है, लेकिन हर कोने में इस दुनिया के लिबर्टी का एक्सरसाइजिंग पावर जो है वो बहुत अलग है, बहुत अलग। हमारे इंडिया में जो लिबर्टी है उसकी पावर, अमेरिका में जिस तरीके से लोग लिबर्टी यूज़ करते हैं उसका अधिकार, मतलब बहुत डिफरेंट। मीनिंग तो एक ही है लिबर्टी का, लेकिन उस मीनिंग को कितना लोग और किस तरीके से लोग और नेशन जो है वो यूटिलाइज़ कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो इसमें हम इंडिया का स्पेशली पढ़ेंगे, ठीक है, स्पेशली हम इंडिया का पढ़ेंगे कि क्या इंडिया के अंदर हालत है लिबर्टी की। उसके बाद है पॉइंट्स ऑफ डिस्कशन। एक कमेंट आया था कि पॉइंट्स ऑफ डिस्कशन भी डिस्कस करते हैं, तो इस बार विल ट्राई कि हम उन्हें डिस्कस करें। अगर आप भी चाहते हैं तो और लोग प्लीज़ आगे आइए एंड बताइए कि आप पॉइंट ऑफ डिस्कशन पे कितना इंटरेस्टेड हैं। अब इंट्रोडक्शन की बात करते हैं, ठीक है, एकदम लाइट मोड, आराम से पढ़ेंगे इनको। First one, the B A class wants to have a free period. State of affairs, I feel free to talk to my teacher, ये एक परसेप्शन है। I am totally free to choose my career, ये एक चॉइस है। Even in the twenty first century, a substantial part of South Asia's population is not free from the clutches of poverty. Denial of material needs, मतलब इतने लोगों को मटीरियल नीड्स, इतने लोगों की मटीरियल नीड्स जो है डिनाइड है, मतलब बेसिक चीज़ें उन लोगों को नहीं मिल रही है। No country should be denied its freedom, denial of a sense of dignity. उनकी अब यहाँ पर जिन लोगों को फ्रीडम नहीं मिल रहा उनकी सेंस ऑफ डिग्निटी डिनाइल है। ये इन्होंने सेंटेंस को क्लासीफाई किया है कि इस सेंटेंस में क्या बात हो रही है, किस चीज़ के बारे में हो रही है। Now let us substitute the term liberty wherever freedom has been used in the above instances. अब जहाँ जहाँ पर इन्होंने फ्रीडम वर्ड यूज़ किया है वहाँ पर लिबर्टी डाल के देखो। No country would, no country should be denied its liberty, denial of sense of dignity हुआ। अगर किसी की लिबर्टी भी अगर आप डिनाई करते हो तो वो भी उसकी डिग्निटी को ही हार्म कर रहा है, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर बोल रहे हैं कि जहाँ जहाँ फ्रीडम की बात हो रही है वहाँ पर ज़रा आप लिबर्टी को डाल के देखो। एक minute, before we move further, freedom और लिबर्टी ये जो दो कंसेप्ट हैं, जनरली पीपल थिंक कि ये दोनों दोनों जो वर्ड्स हैं या इनकी जो मीनिंग्स है वो सेम है। For a change I would say कि ये दोनों सेम नहीं है। Freedom is a different concept and liberty is quite different concept. Similarities बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इन दोनों डिफरेंसेस के अंदर काफ़ी ज़्यादा फ़र्क होता है, ठीक है। Now where do we, where we, yes, each of these sentences bring to the fore a different dimension of the concept, defying a single definition of liberty. They also highlight concept other than liberty, equality, right, justice, etc. ये सारे जो अपने ऊपर हमने सेंटेंसेस पढ़े इसके अंदर सिर्फ लिबर्टी की बात नहीं हो रही है, इसके अंदर इक्वालिटी की भी बात हो रही है कि सब लोग कुछ पार्ट जो है साउथ एशिया का वो पुअर है तो मतलब इक्वालिटी नहीं है। कहीं पर जस्टिस किसी की चॉइस डिनाई की जा रही है तो जस्टिस को हैम्पर हो रहा है। राइट्स किसी की डिनाई हो रही है etcetera how does one then delineate and distinguish the concept liberty तो बोला कि अगर तो हम लिबर्टी को इन सबसे अलग कैसे पढ़े, कैसे इनको अलग से समझें, जबकि लिबर्टी ज़्यादातर इन कंसेप्ट के आसपास ही होती है। मीनिंग अब पढ़ते हैं, सारे डाउट्स क्लियर करते हैं। Let us take the following sentence as an example. I am at liberty to learn how to drive a car. अब मैं आपको ये पैरा मैंने पढ़ रखा है, इसका मैं आपको डायरेक्ट मतलब बताती हूँ। यहाँ पर एक इंसान है जिसको कार चलाना सीखना है, ठीक है। सबसे पहले क्या होना है, उसकी खुद की इच्छा होनी चाहिए कि उसे सीखना है या नहीं सीखना है, ठीक है। दूसरा, उसके बाद एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स। यहाँ पर ये जो चीज़ है इसको अंडरलाइन करो। बेसिकली इस पैरा के अंदर पूरी की पूरी यही बात की गई है। Just a minute, actually these tools. So here basically ये जो चीज़ है आपको इस पूरे पैरा के अंदर जो है अंडरलाइन करनी है, ठीक है। ओके, दिस वन, ऑलराइट, या दिस वन। सबसे पहली चीज़ है कि उस पर्सन की खुद की चॉइस होनी चाहिए कि उसे एक कार ड्राइव करनी है या नहीं करनी है, ठीक है। उसके बाद एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स होना चाहिए, मतलब उसके ऊपर कोई बंदिश या कोई कॉन्स्ट्रेंट नहीं होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि जैसे आ, उसको बोल दिया कि नहीं तुम नहीं चला सकते क्योंकि आ, तुम्हें तुम लेफ्टी हो राइटी हो या कुछ भी हो सकता है, जैसे तुम्हारी हाइट शॉर्ट है या तुम्हारा विजन ठीक नहीं है, आई साइट वगैरह कुछ भी बोल दे, वो एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स होना भी ज़रूरी है। उसके बाद ये भी हो सकता है कि तुम्हारी एज अभी नहीं है, मतलब एटीन के नीचे हो तुम नहीं कर सकते, सो ऐसा कोई कॉन्स्ट्रेंट भी नहीं होना चाहिए। To make a exercise such a choice. अब उसने चॉइस बनाई है तो उस चॉइस को अप्लाई करने के लिए, मतलब उस चॉइस को एक्सरसाइज करने के लिए, I am sorry for the background noise, sorry for the background disruption disturbance, okay. तो सबसे पहले चॉइस होनी चाहिए, उसके बाद कोई भी कॉन्स्ट्रेंट नहीं होना चाहिए कि ये बंदिश नहीं होनी चाहिए एज की, हाइट, वेट, कलर, साइट, कुछ भी ऐसी कोई बंदिश नहीं होनी चाहिए, जेंडर की भी नहीं होनी चाहिए बिल्कुल। उसके बाद एग्जिस्टेंस ऑफ कंडीशंस, यानी कि कार सीखने पर क्या तुम्हारे पास कार है, क्या रोड है, अच्छी जगह है, सेफ जगह है क्या चलाने के लिए, ये तीन चीज़ें। तो एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाया गया है कि ड्राइविंग अ कार, सबसे पहले एक इंसान की खुद की चॉइस होनी चाहिए, उस चॉइस को एक्सरसाइज करने के लिए सूटेबल कंडीशंस होनी चाहिए, यानी कि वो चीज़ वो एक्सरसाइज कर सके, ठीक है। अगर किसी को कोई बोल दे कि मुझे तो एम बी ए करना है, वो भी किसी अब्रॉड यूनिवर्सिटी, ठीक है, तुम्हें लिबर्टी है करो, लेकिन तुम्हारे पास पैसे होने चाहिए, ठीक है। और एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, यानी तुम्हारी फैमिली अलाउ करनी चाहिए। एक छोटे से एग्जाम्पल से मैंने आपको समझाया है। ये लिबर्टी है। लिबर्टी को एक्सरसाइज करने के लिए तीन चीज़ें होनी चाहिए। सबसे पहले होनी चाहिए आपकी चॉइस, दूसरा कोई कॉन्स्ट्रेंट, कॉन्स्ट्रेंट मतलब कोई बंदिश नहीं होनी चाहिए, तीसरा कंडीशंस होनी चाहिए, फेवरेबल कंडीशंस, आपकी आपके लिए वो कंडीशंस फेवरेबल होनी चाहिए, ठीक है। कॉन्स्ट्रेंट्स का मतलब ये नहीं कि जैसे बंदिश मतलब कोई कानून बंदिश करे, नहीं, कानून तो है, वो तो सही है, लेकिन उसके अलावा कोई बंदिश नहीं होनी चाहिए। जैसे कि जहाँ कार सीख रहे हो, वहाँ पर कार ड्राइविंग अलाउड है या नहीं है, ठीक है, हैवी ट्रैफिक एरिया होगा तो अलाउड नहीं होगा, वो सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। एक सिंपल से एग्जांपल के थ्रू थ्रू समझे तो एमबीए का एग्जांपल है। एक स्टूडेंट को एमबीए करना है फॉरेन यूनिवर्सिटी से, तो सबसे पहले उसकी खुद की चॉइस किस यूनिवर्सिटी से करनी है, अच्छा फॉरेन से करनी है, वहाँ से करनी है, ठीक है। दूसरी, फैमिली अलाउ कर रही है क्या, कोई कॉन्स्ट्रेंट्स तो नहीं है। थर्ड थिंग, क्या तुम्हारे पास पैसे हैं, क्या तुम्हारे पास उसके लिए सूटेबल डिग्रीज हैं, क्या तुम उस स्टैंडर्ड्स को सेट, उन स्टैंडर्ड्स पे स्टैंड करते हो कि नहीं जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ ने बनाए हैं, ये तभी आप उस लिबर्टी को एक्सरसाइज कर पाओगे, अदरवाइज़ नहीं कर पाओगे। सही बात है। Let's move further in the concept. Okay, oh damn, let's move further evolution of the concept. अभी कंसेप्ट का इवोल्यूशन देखते हैं, क्या चेंज आया, कैसे बना, क्या लोगों को जब कोई नई चीज़ आती है तो कन्फ्यूजन होती है, इसमें भी हुई होंगी, चलिए उन सबको सॉर्ट आउट करते हैं। Liberty as a concept has been viewed variously by thinkers in various stages of the history of political thought. Liberty ना मैं कहूँगी एक तरीके से बहुत मोस्ट टॉक टॉपिक टॉपिक भी है, इसके ऊपर काफ़ी पोएम्स भी हैं। तो इसको कई थिंकर्स ने अलग अलग एंगल से देखा है, अलग अलग पॉलिटिकल थॉट, जहाँ जहाँ कोई पॉलिटिकल इंसिडेंट हुआ वहाँ पर इसको अप्लाई करने की कोशिश की कोशिश करी गई, अलग डेफिनेशंस निकालने की कोशिश की गई। Each of these views express expresses the thinker's understanding of the historical phase in which the concept evolved and is in sync with the larger philosophical outlook of the thinker. अब now what they are trying to say कि देखो, मैंने आपको पहले बोला पॉलिटिकल के अंदर जो है इंटरप्रिटे इंटरप्रिटेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किस चीज़ को कैसे इंटरप्रेट करते हो, समझते हो, वो बहुत ज़रूरी है। इसीलिए तो जो हमारे कोर्ट्स होते हैं उस पर जो लॉयर्स होते हैं वो एक केस को, एक गलत इंसान को भी सही कैसे ठहरा देते हैं, क्योंकि वो जो लॉज होते हैं उनको भी मिस इंटरप्रेट करके अपने क्लाइंट को केस जितवा देते हैं। तो पॉलिटिक्स के अंदर जो कंसेप्ट है ना, हालांकि इनकी एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन होती है, लेकिन इसको आप अपनी फेवर साइड में कैसे कर सकते हो वो आपके ऊपर निर्भर करता है। इसी तरीके से आजकल के भी जितने भी पॉलिटिकल थिंकर्स हैं, जितने भी सोशल वर्कर्स हैं, या जो ये लोग बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, एक्टिव वर्कर्स जिन्हें हम कह सकते हैं, जो कोई भी इंसिडेंट होता है तो फट से उसके ऊपर अपनी राय देते हैं। ऐसे बहुत सारे इंस्टास पे भी और मतलब जैसे सोशल मीडिया में एक तरीके से एक साथ बोलूँ तो बहुत से लोग होते हैं जो आ जाते हैं अपना आई जी टी वी वीडियोज़ के साथ, कोई भी इंसिडेंट हुआ उस पर अपने व्यूज़ देते हैं, ठीक है। कुछ अच्छे भी होते हैं, कुछ बहुत बेकार भी होते हैं। लेकिन बीइंग अ political student मैंने स्टार्टिंग से ये चीज़ बोली कि आपको अपना इंटरप्रिटेशन जो है उसको हमेशा इंट्रोस्पेक्ट करना है। मतलब आपने कोई इंसिडेंट देखा, आपने उसके ऊपर दस बेस्ट स्पीकर्स को सुनो, किसी भी कचरे को मत सुन लो प्लीज़, जस्ट बिकॉज कि उनका एक्सप्रेशन अच्छा है या जस्ट बिकॉज वो मेकअप अच्छा करके बैठा है, नहीं। टेन टॉप बेस्ट स्पीकर्स के व्यूज़ को देखो, उसके बाद भी आपका व्यू अलग हो सकता है, that's perfectly okay, perfectly okay. आपका खुद का स्टैंड होना चाहिए हर एक व्यू पे। किसी का सुन के इन्फ्लुएंस होना is not a good thing, लेकिन ऐसा भी नहीं कि अच्छा सुन रहे हो उसको भी डिनाई करना है, नहीं। आपको सिचुएशन को दोनों साइड से देख के एक प्रॉपर एक प्लॉट, एक पॉलिटिकल स्टूडेंट की तरह उस पर व्यूज़ देने, ठीक है। तो इसी तरीके से ये बात कर रहे हैं कि हिस्टोरिकल फेज के अंदर कई सारे ऐसे इंसिडेंट्स हुए जिसके ऊपर जो फिलोसोफर्स थे उन्होंने अपने व्यूज़ दिए, एक्सप्रेस करें कि वो लिबर्टी से क्या समझते हैं और उस पॉलिटिकल सिचुएशन में लिबर्टी के साथ कैसे प्ले ऑफ करा जा रहा है। Let's understand the views of the various thinkers and see to what extent each of them mirror the three continuations of liberty. अब, अब हम कुछ व्यूज़ पढ़ेंगे कुछ थिंकर्स के, मतलब वेरियस थिंकर्स के व्यूज़ पढ़ेंगे, लेकिन स्टैंडर्ड डेफिनेशन मैंने आपको बोल दिया ये है लिबर्टी की। ये नेटवर्क एनोटेशंस हैं जो लिबर्टी के अंदर होने ही होने चाहिए। पहली चॉइस, दूसरी एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, तीसरा है एग्जिस्टिंग एग्जिस्टेंस कंडीशंस, ठीक है, फेवरेबल कंडीशंस होनी चाहिए। This you should mark it, this is the main soul of, मतलब ये एक तरीके से चैप्टर की सोल है बिल्कुल, ठीक है। इसकी मेन चैप्टर की पूरा इसमें दम या बोलो जान जो है वो लिबर्टी की डेफिनेशन की इसी में है कि लिबर्टी एक्सरसाइज करने के लिए या थ्री कनोटेशंस ऑफ लिबर्टी जो है वो है चॉइस खुद की होनी चाहिए, दूसरे की होगी तो वो फिर लिबर्टी है ही नहीं। किसी दूसरे के कहने पर, किसी के दूसरे के फोर्स में आके कोई चीज़ करी जा रही है, that's not liberty, that's not your liberty basically, that can be someone else's, someone else's भी नहीं कह सकते क्योंकि अपनी लिबर्टी किसी और पे थोपना is not a good liberty, right, that's a negative liberty again. देखो अब आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। दूसरा है एब्सेंस ऑफ कॉन्स्टेंट होनी चाहिए, बंदिशें हैं, आपने चॉइस तो बना ली कि एम बी जाकर करना है लेकिन फैमिली अलाउ नहीं करी तो आप अपनी लिबर्टी एक्सरसाइज नहीं कर पाए। अगेन एग्जिस्टेंस कंडीशंस, आपको उस यूनिवर्सिटी के स्टैंडर्ड्स पे खड़ा उतरना है, पैसे, पैसे होने चाहिए आपकी जेब में, उसे एग्जिस्टेंस वो होगी एग्जिस्टेंस कंडीशंस, ठीक है। ये चीज़ें आ गई साथ में। अब आगे पढ़ते हैं। Read the following sentence and observe the meaning that it gives rise to. अब देखते हैं। I am free to take my political theory exam. Invariably, the first thing that comes to one's mind is that one is not restrained from taking the exam. Now, let us look at the reason for which one wants to take the exam. Broadly, one wants to take the exam to clear it and secure career prospects. Two immediate reasons, two immediate reasons can be stated. First, it is necessary to take the exam if one has to be promoted to the next level. Second, if one does not take the exam, one is declared to have failed the paper. So the fear of failure impels one to take the exam. Let us take the example further. My future security depends on clearing the exam, but I am not prepared for the exam. In this context, if I am at liberty to take my exam and do whatever I can to secure my future, does it include the liberty to cheat in the exam? क्या सवाल पूछा है इन्होंने, मतलब सोचने वाली बात है। अब यहाँ इन्होंने बोला है, एक इंसान बोल रहा है मेरे पास लिबर्टी है एग्ज़ाम देने की, ठीक है, ऑब्वियसली आपके पास एडमिट कार्ड है तो आपको कोई नहीं रोकेगा एग्ज़ाम देने से। एडमिट कार्ड का मेरे कहने का मतलब है कि अगर सारी फ़ीस दी हुई है तो कॉलेज नहीं रोक, मतलब ऑब्वियसली होता है ना हर यूनिवर्सिटी के रूल्स, फ़ीस सबमिट होनी चाहिए, ये अटेंडेंस होनी चाहिए। तो आपके पास एडमिट कार्ड आ गया, उसके बाद आपको एग्ज़ाम देने के लिए कोई नहीं रोकेगा। क्यों नहीं रोकेगा? पहली बात तो आपको खुद को ही देना है, कॉलेज का तो छोड़ो, वो तो नहीं दोगे तो भी उनका तो कुछ नहीं, वो एफ फेल करके छोड़ देंगे। लेकिन आपका खुद का है, आपको खुद को सिक्योर करना है अपना फ्यूचर, आपको उसे क्लियर करना है एग्ज़ाम को, तो आपको वो एग्ज़ाम देना ही होगा। ये आपके लिए ज़रूरी भी है, ठीक है। हालांकि आपकी चॉइस भी है, क्योंकि चॉइस नहीं होती तो आप यहाँ कैसे आते। हालांकि कई रीजंस होते हैं लोग एग्ज़ाम में बैठते हैं, बट जनरली चॉइस है और आप देना चाहते हो, क्लियर करना चाहते हो, फ्यूचर सिक्योर करना चाहते हो, पास करना चाहते हो, नेक्स्ट लेवल पे प्रमोट होना चाहते हो, ठीक है। अब ये मेरी लिबर्टी है कि मैं एग्ज़ाम दे सकता हूँ, लेकिन क्या अगर उस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर्ड ही नहीं है इंसान तो, तो क्या उसके पास लिबर्टी है कि वो एग्ज़ाम में चीट करके पास हो जाए, क्योंकि उसे अपना फ्यूचर सिक्योर करना है? क्या ये लिबर्टी नहीं है? यहाँ पर एक सवाल बड़ा इन्होंने खड़ा करके दिया है, तो ऑफकोर्स ये उसकी लिबर्टी नहीं है। क्यों? क्यों नहीं है उसकी लिबर्टी? क्योंकि ये फर्स्टली ये तो नेगेटिव लिबर्टी के एग्जाम्पल हो गया, मैं आपको पहले बता देती हूँ, हालांकि अभी हमने वो कंसेप्ट नहीं पढ़ा, लेकिन ये नेगेटिव लिबर्टी है। दूसरा, अगर आप ऐसी नेगेटिव लिबर्टी को एक्सरसाइज करने का सोचते हो, ये बोल के कि ये आपका हक है इस एग्ज़ाम में पास होना, ये आपकी लिबर्टी है इस एग्ज़ाम में पास होना, और उसके लिए आप दूसरों के साथ अनफेयर वे में उनको कम्पीट करोगे, तो ये तो आप दूसरों की लिबर्टी को हैम्पर कर रहे हो, आप इक्वालिटी के कंसेप्ट को गिरा रहे हो, आप जस्टिस के कंसेप्ट को गिरा रहे हो। एक कंसेप्ट कभी दूसरे कंसेप्ट के ऊपर हावी इस तरीके से नहीं होता है कि वो कंसेप्ट पूरा ही खारिज हो जाए। हालांकि कभी कभार कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं एक कंसेप्ट दूसरे को, लेकिन इतना कभी नहीं करते। आप अगर चीट करके एग्जाम में बैठोगे तो उन बाकियों के साथ तो इनजस्टिस हो गया, वो नेगेटिव लिबर्टी होगी, ठीक है। ये लिबर्टी, जस्टिस, इक्वालिटी, ये सारे क्या है, बहनें हैं। तो एक बहन दूसरी बहन को काउंटर नहीं कर सकती, इतना नहीं कर सकती, थप्पड़ वगैरह मार सकती है, पूरा ख़त्म नहीं कर सकती, ठीक है। इस तरीके से समझ लीजिए। अब देखिए, it is this understanding of liberty that is put forward by Thomas Hobbes. Please ये नाम याद रखिए, लिबर्टी के अंदर Thomas Hobbes, in his fictional state of nature. According to Hobbes, अब हॉब्स इस पे क्या कहते हैं, लिबर्टी और freedom signifies the absence of all impediments To action that are not contained in the nature or instinct quality of the agent. As Hobbes would explain, it is proper to state that the person who is tied with chains wants the liberty to leave, as the impediment is not the person but in his chains. Whereas that cannot be said that one who is sick or lame, because the impediment is in oneself. Fear and necessity for Hobbes are the motivating factors in human nature and impel them towards liberty. As he explains, a man sometimes pays his debts only for fear of imprisonment, which becomes which because nobody hindered him from detaining was the action of a man at liberty. Two issues emerge. One, can, uh, one, can the act of one to preserve oneself be justified as an act of liberty even if it violates the safety of another human being, beings? यही चीज़ हमने बात की कि वो अपने फ़ायदे के लिए दूसरों के साथ अन्याय नहीं कर सकता। दूसरा, do you think the action of a person based only on fear और necessity of an act of is an act of liberty? Would you say that the act of begging due to the fear of starvation or the necessity to eat one square meal in a day is an act based on liberty? After all, the beggar is not physically restrained by anybody at the act of the act of begging. यहाँ पर उन्होंने दो बड़े क्वेश्चंस खड़े किए हैं, उनसे उनको देखने से पहले हम एक बार यहाँ देखते हैं जो हॉब्स ने बोली है ये line, it is proper to state that the person who is tied with chains, यहाँ ये रहा, यहाँ पर according to Hobbes liberty और freedom signifies the absence of all impediments और action that are not contain in the nature और instinct quality of the agent. अब देखते हैं यहाँ पर हॉब्स जो है क्या बोल रहे हैं। सो, यहाँ पर सबसे पहला वर्ड आपको समझना है इम्पिन, it's इम्पिडमेंट्स, ठीक है। इम्पिडमेंट्स का मतलब होता है, अ, हिंड्रेंस करना, ठीक है, किसी भी चीज़ के बीच में ये जो वर्ड है इम्पिडमेंट्स यानी किसी भी चीज़ को रोकना, उसके बीच में हिंड्रेंस बनना। सेकेंड वर्ड इज़ इंस्टिंक्ट यानी एसेंशियल, यानी हॉब्स कहते हैं कि लिबर्टी और फ्रीडम का मतलब यह है कि एक इंसान को जो जो लाइफ में जीने के लिए एसेंशियल होता है उनको हासिल करने में अगर कोई इम्पिडमेंट, कोई हिंड्रेंस नहीं है, दैट्स लिबर्टी। ये पहली चीज़ उन्होंने कही, ठीक है। दूसरी बात उन्होंने बोला है कि, अ, जैसे एक इंसान है, अगर वो चेन्स के साथ बंधा हुआ है और उसे उस चेन से आज़ाद होना है तो उसके लिए उसकी जो हिंड्रेंस है, इम्पिडमेंट जो है, वो चेन्स है। इंसान में कोई गलती नहीं है, बस वो चेन्स उसे बांध के रख रही है। दूसरे में अगर मान लो कि वो जो इंसान है जिसको चेन्स ने बांधा है वो सिक है या लेम है, यानी बेवकूफ़ है, बेअकल है, तो वहाँ पर वो चेन्स इम्पिडमेंट नहीं है, चेन्स हिंड्रेंस नहीं है, वो इंसान इम्पिडमेंट है, वो इंसान हिंड्रेंस है, वो सोसाइटी के लिए अच्छा नहीं है।
Whereas that cannot uh, be said to the one who is sick or lame because the impediment is in his oneself. वो वो जो impediment जो hindrance है वो उस इंसान के वो उसी इंसान के खुद के अंदर है। तो चेन से तो क्या मतलब? चेन्स ने उसे नहीं बाँध रखा है उसके खुद के थॉट्स ने उसे उसे बाँध रखा है ठीक है? Third thing what Hobbes has added fear and fear and necessity for Hobbes are the motivating factors for human nature to impel them towards liberty. अब होब्स कहते हैं कि कोई भी लिबर्टी जो है दूसरों की लिबर्टी को क्यों रिस्पेक्ट करेगा? हर कोई ये सोचेगा मैं खुश मुझे बाकियों से क्या मतलब, ठीक है? दूसरों की खुशियों का क्यों सोचेगा? सपोज किसी ने बैंक से कोई लोन ले लिया, अब वो अपनी लिबर्टी एक्सरसाइज कर रहा है लेकिन बैंक की परवाह नहीं कर रहा। वो बोल रहा है मेरी लिबर्टी है, मैंने पैसे लिए, मैं उड़ाऊंगा without giving any thought about repaying it, ठीक है? कोई उधार है, कोई डेप्ट है, लेकिन उसे डर है कि अगर उसने, अब ये उसका फियर है कि अगर उसने लोन रीपे नहीं करा तो बैंक के पास जो सिक्योरिटी है वो यूज़ कर लेगी बैंक और उससे किसी भी तरीके से पैसे निकलवा लेगी। तो ये उसका डर है। इस डर की वजह से वो खुद की लिबर्टी के साथ साथ दूसरे की लिबर्टी की भी रिस्पेक्ट कर रहा है। उसके बाद है नेसेसिटी। नेसेसिटी यानी कि ज़रूरत। हर इंसान को जीने के लिए बेसिक नेसेसिटीज़ की ज़रूरत होती है, ठीक है? तो उन चीज़ों की वजह से भी लोग अपनी और दूसरों की लिबर्टी की रिस्पेक्ट करते हैं। जैसे यहाँ पर ये वो डेप्स वाला एग्जाम्पल ले लिया, ऑलराइट। अब यहाँ पर ये बोल रहे हैं दो इश्यूज जो हैं इमर्ज होते हैं, ठीक है? तो यहाँ पर जो दो इश्यूज है, पहला तो ये इशू इन्होंने बोला है कि एक जो है one can act to of one to preserve oneself, one can the act of one to preserve oneself justified as an act of liberty even if violate safety of other humans. कि क्या अगर कोई इंसान अपनी लिबर्टी को प्रिजर्व करने के लिए किसी दूसरे की लिबर्टी को हैम्पर कर रहा है तो क्या वो एक्ट ऑफ लिबर्टी कहलाएगा? बिल्कुल नहीं होगा वो, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन जो ये बोल रहे हैं कि आ, क्या सिर्फ डर और नेसेसिटी की वजह से जो लोग लिबर्टी लोग एक्सरसाइज करते हैं क्या उसे हम एक्ट ऑफ लिबर्टी कह सकते हैं? सिर्फ डर और नेसेसिटी की वजह से। एक जैसे कोई बेगर है, वो अगर बेग, कोई भी बेगर अगर बेग कर रहा है तो उसकी दो दो कारण है। पहला तो फियर ऑफ स्टारवेशन कि कहीं वो भूख से ही ना ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो पहला तो उस बेगर का फियर है कि वो भूख से ना ख़त्म हो जाए। दूसरा है नेसेसिटी कि कम से कम उसे एक वक्त का खाना मिल जाए, वो उसकी ज़रूरत है। क्या इसको भी आप एक्ट बेस्ड ऑन लिबर्टी कहोगे? क्या ये उस बेगर की लिबर्टी है कि वो भीख मांग सकता है? अब उसको किसी ने फिजिकली रिस्ट्रेन नहीं करा है, ठीक है, उसको किसी ने मना थोड़ी करा है कि तू बेग नहीं कर सकता, ऐसा तो कुछ नहीं है। तो यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि आगे ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो एस्पेक्ट होता है ना एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, ये यहाँ वर्क नहीं करता। हमने तीन एस्पेक्ट्स लिए थे लिबर्टी को समझने के लिए, पहला है चॉइस, दूसरा एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स एंड तीसरा है एग्जिस्टिंग कंडीशंस। तो ऐसे सिचुएशंस में जब हम एक्ट ऑफ लिबर्टी को स्टडी करेंगे तो यहाँ पर ये जो कंसेप्ट होता है ना कि नोशन कि एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, इसका कोई मतलब नहीं है। अब उस बैगर को कौन मना करेगा कि तू भीख भीख मत मांग, किसको इतनी फुर्सत है कि कोई जाके एक भिखारी को समझाएगा कि तू भीख मत भीख मत मांग, जाके कुछ काम कर ले। जबकि आजकल तो most of the people are fighting and India तो बहुत ज़्यादा फेस कर रहा है अनएम्प्लॉयमेंट, कौन जाके अपना कंपटीशन बढ़ाएगा, <laughs> राइट। तो उसको कोई नहीं मना करेगा कि तू मत भीख मांगे, ऐसा कुछ भी। तो हमेशा ये नहीं कह सकते कि एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स हर जगह अप्लाई हो, ठीक है। So while such an understanding of liberty does take into account the absence of constraint aspect is totally undermines the notion of choice and do, does not recognize any kind of moral framework. Going back to our example of wanting to learn how to drive a car, one may want to learn to drive a car as there is no other mode of transport avail- available or because one is concerned into it, uh, sorry, coerced into it. However, for it, however, for it to be a decision based on liberty, the decision has to be based on the fact that one wants to learn or does not want to learn driving. It is the notion of choice that is compulsory absent in the example by which we understand Hobbes' view of liberty. The beggar does not have a choice on whether he she wants to beg or not. ठीक है, सो ये जो हॉब्स ने हमें समझाया है, हॉब्स के कंसेप्ट में हमें ये समझाया है कि ज़रूरी नहीं कि हर इंसान जो अपनी लिबर्टी एक्सरसाइज कर रहा है उसमें चॉइस का क्वेश्चन आए, जबकि ड्राइविंग अ कार उसकी चॉइस है। ठीक है, ये हो सकता है कि उसे लर्न करना है। ठीक है, दूसरा ये हो सकता है कि हो सकता है उसके पास कोई दूसरा मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है ही नहीं, उसके पास कोई दूसरा मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है ही नहीं, तो अब उसके पास उसके पास चॉइस थोड़ी है, उसे कार सीखनी ही पड़ेगी। इस एग्जाम्पल को हमने थोड़ा रिवर्ट करके पढ़ा है। ठीक है, दूसरा बेगर के पास कोई चॉइस नहीं है। ठीक है, यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि वो बैग करे या नहीं करे, ठीक है, क्योंकि उसे खाना चाहिए एंड उसके लिए उसको बैगिंग ईजी है। अगर वो फिजिकली फिट एंड वेल है तो शायद वो कुछ काम, छोटे मोटे काम देख सकता है, कहीं पे स्वीपिंग करना, कुछ करना, बट एक सेंसिबल माइंड से बोल तो आजकल वो भी इतना ईजी नहीं होता, किसी को भी इतना नहीं मिलता, मतलब you know the situation of employment in India. तो यहाँ पर इस इन्होंने क्या बोला है, ऑल टुगेदर ये सिंपली ये बता रहे हैं कि हॉब्स, हॉब्स का सिंपल है, हॉब्स सीधा बोलता है कि चॉइस से कोई मतलब नहीं है, चॉइस तो कल किसी ने कुछ भी कर दी तो क्या आप उसे लिबर्टी में डाल दोगे कि ये एक्ट ऑफ लिबर्टी, क्योंकि इसकी चॉइस थी, किसी ने किसी को मार दिया, अरे ये इसकी चॉइस थी। ठीक है, तो हॉब्स चॉइस का जो कंसेप्ट है उसको कम्प्लीटली डिनाई करते हैं। वो बोलते हैं कि लिबर्टी के अंदर चॉइस की कोई ऐसी स्ट्रॉन्ग वैल्यू नहीं है। ठीक है, अब वो जो कार ड्राइविंग वाला एग्जाम्पल है उसमें वो बोल रहे हैं कि मे बी कोई और दूसरा वे ही नहीं है इसलिए उसको लर्न करनी है कार, या हो सकता है अब वो इंटरेस्ट है या नहीं है, इंटरेस्ट है या ज़रूरत है, नेसेसिटी है, वो डिफरेंट चीज़ है। ठीक है, उसके बाद बैगिंग का उन्होंने एग्जाम्पल बोला कि उसके बैगर के पास शायद चॉइस है या उसके पास कोई चॉइस थोड़ी बैग करना है या नहीं करना है, उसे खाना चाहिए और उसके लिए वो कर रहा है, ठीक है। सो बेसिकली हॉब्स जो है वो इस कंसेप्ट को डिनाई करता है कि चॉइस वाला, चॉइस है तो कल कोई कुछ भी कर देगा, तो क्या आप उसको लिबर्टी का बता दोगे कि ये इसकी चॉइस है, ये इसकी लिबर्टी है? नहीं। Do you remember that famous example from Roadies? यार आप सब तो देखते ही होगे ना, of course the young generation is so much into the show. तो उसमें द मोस्ट पॉपुलर डायलॉग मुझे मोस्ट ऑफ यू को पता चल गया होगा मैं किस बारे में बात कर रही हूँ, Neha Dhupia, when she said to that guy that it's her choice, मतलब ये फ्रेज ही इतना मीम्स में आ गया, तो it's her choice. So Thomas जो आपके अंकल हैं थॉमस हॉब्स, अब, अब तुम इनको कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। उन्होंने बोला कि चॉइस से कोई मतलब नहीं है, चॉइस से तो कल कोई कुछ भी कर लेगा, तो क्या वो एक्ट ऑफ लिबर्टी हो जाएगा, क्या वो जस्टिफाइड हो जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं कह सकते आप, ठीक है। सो अब थॉमस हॉब्स को तो तुम, थॉमस हॉब्स को तो तुम कभी नहीं भूलोगे, बिकॉज वो नेहा धूपिया के अगेंस्ट है कि चॉइस है तो क्या कुछ भी कर लेगी क्या, ऐसे, ठीक है। Okay fine, let's move ahead. Similarly, a dacoit cannot rob or kill anyone and explain that, uh, explain it as an act of liberty to preserve himself or herself. अब कोई भी डेकोइट या कोई भी चोर किसी को रॉब या किल नहीं कर सकता ये कह के कि उसने खुद को, अ, ये उसकी चॉइस थी, ठीक है, अ, उसको या खुद को प्रिजर्व करने के लिए उसने कुछ भी कर दिया, खुद को बचाने, खुद को सर्वाइव के लिए, खुद के सर्वाइवल के लिए या खुद की चॉइस की वजह से किसी को भी के लिए रॉब कर लिया, तो वो लिबर्टी का नाम लेके जस्टिफाई नहीं कर सकता इस चीज़ को। Hobbes understanding of liberty important कर लो यहाँ से underline. Hobbes understanding of liberty based on considerations of fear and necessity rather than choice. वो बोलता है कि लोग ज़्यादातर जो है लिबर्टी खुद की और दूसरों की इसलिए वैल्यू करते हैं क्योंकि वो फियर में बंधे हैं और नेसेसिटीज़ में बंधे हुए हैं। Does not make a clear distinction between acts of liberty and acts under the threat of consent. For choice to be exercised in the exercise, in the exercise of liberty, existence conditions have to exist. उन्होंने बोला कि किसी भी को भी अपनी लिबर्टी एक्सरसाइज करने के लिए एग्जिस्टिंग कंडीशंस होनी चाहिए। Such conditions can include material resources as well as moral framework. The scope of exercise choi-, choice is a moral framework. Find its place in Locke's understanding of the concept. तो थॉमस तो ये चॉइस वाले कंसेप्ट को नहीं मानता, हालाँकि वो, वो, वो ये ज़रूर मानते हैं कि हाँ, अ, जो सुटेबल कंडीशंस होनी बहुत ज़रूरी है अगर किसी को भी अपनी लिबर्टी एक्सरसाइज करनी है तो। जैसे अगर किसी को, अ, यूट्यूबर बनना है तो वो अपनी फैमिली से बात करेंगे, उसके लिए रिसोर्सेज के लिए पैसे अरेंज करेंगे कि ये चीज़ें चाहिए यार, कैमरा चाहिए, ट्राईपॉड चाहिए, अ, और उसके बाद, अ, उनकी फैमिली क्वेश्चन करेगी यार जो तुम कर रहे हो क्या वो मॉरल है, कहीं वो फैमिली की वैल्यू के अगेंस्ट तो नहीं है। तो हाँ ये चीज़ें, अ, हो सकती हैं। तो थॉमस इस पे डिनाई नहीं करते, लेकिन थॉमस चॉइस के कंसेप्ट को डिनाई करते हैं कि चॉइस के बेसिस पे कोई भी कुछ भी थोड़ी कर सकता है।
लेकिन इसके बाद हम थॉमस के बाद हम पढ़ेंगे अंकल लॉक्स को। अंकल लॉक्स इसलिए बोले ताकि तुम्हें फैमिलियर लगे, ठीक है। एग्जाम में मत लिख देना uncle Locke and uncle Thomas. Locke's जो है वो चॉइस के कंसेप्ट को प्रमोट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम, अ, लॉक्स के बाद जो है हम पढ़ेंगे रूसो को, तो ये दो और हैं, एंड उसके बाद हम बेंथम को पढ़ेंगे। सो ये कुछ और हैं, इनको हम नेक्स्ट में कवर अप करेंगे, ठीक है। Till now any review please drop it in the comments, and your comments matter me a lot. I मतलब seriously after starting this journey of YouTube I understood कि एक सिंपल कमेंट कितना खुश कर सकता है। Like I can not tell you how brightly I smile when I read your comments. I am so thankful to you and I am so glad that such kind people do exist. मतलब finding kindness is so rare, you must be relating to it. But thank you so much for your sweet and kind words, they are so kind. मतलब मेरा फेथ जो है ना ह्यूमैनिटी पे वो रिस्टोर हो चुका है कि यार people, good people do exist. Okay, so please do like and comment and share. And अभी जो न्यू बैच आने वाला है, you know the freshers batch cut offs आ रही हैं, do share them too, ठीक है। One of the comment I saw and they said that he is, um, going to share with the juniors too. I'm so glad that you do that. Thank you so much. Okay, take care. Bye bye.